पिटाजी बात कर रहे हैं यहां पर कोशी का जीवन की काई जिसका मेरे ख्याल से आज आखरी लेक्चर होने वाला है है ना वह दिन हो गए ना एक ही चेप्टर चल रहा था आज इसे खतम करेंगे हम क्या पढ़ रहे थे यूकेरियोटिक कोशी का उसके हम क्या पढ़ रहे थे कोशी का अंगक जिसमें हम आखरी चीज पढ़ रहे थे जो था क्या हमारा केंद्रक तो आज बात करेंगे किसकी बिटाजी केंद्रक्त की फूरा खतम करेंगी उसके रहाँ एक और चीज पढ़ेंगे सुक्षमकाई वो भी पढ़ेंगे ठीके और लास्ट में लेकर हमगा क्या क्विज्ज चलें आगे आईए बिटाजी यहाँ पर बात कर रहे हैं किसकी हम यू लाइसोसोम, हमने देखी गोल जी काय, हमने देखा बिटा जी यहाँ पर लाइसोसोम, हमने देखे यहाँ पर रस धानी, हमने देखे यहाँ पर माइटो कॉंडरिया, उसके बाद लवक, उसके बाद हमने कोशी का कंकाल, फिर उसके बाद हमने देखा था क्या पक्षमाब और कशा भिका फिर उसके बाद हमने देखा तारक काय और फिर हम देख रहे थे क्या केंद्रक ठीके क्या देख रहे हैं केंद्रक देख रहे हैं जिसमें मैंने मामली से सिंपल सी चीज़े आपको पिछले लेक्चर में बताई थी क्या बताया था एक बार फटाफट ध्यान से सुनना मैंने बोला था क्या केंद्रक की खोज किसमें करी है आपको अच्छे तरीके से पता है कौन रोबर्ट ब्राउन रोबर्ट ब्राउन ने क्या करी थी 1831 में खोज करी थी ये मैंने आपको बता दिया था और कहां करी थी ये भी बता दिया था और चड़ पादपकी जड़ों की कोशिका में किंद्र की खोज करी थी दूसरा मैंने एक और विग्यानिक बताया था कौन असीटा कौन असीटा बुलेरिया कौन बिटाजी Acetabularia विज्ञानिक नहीं Acetabularia Acetabularia एक जीव है जिस पर एक विज्ञानिक ने कारे किया था जिसका नाम था Hammerling क्या नाम था? Hammerling और उन्होंने इस हरीशेवाले याद रखना मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताया था ये एकल कोशी की हरीशेवाल है इस पर कारे किया था और कारे करने के बाद ये बताया क्या एक कोशी का का निर्देशक कौन होता है केंद्रक होता है एक कोशी का कि सभी कारे को कौन नियंतरित करता है केंद्रक नियंतरित करता है केंद्रक कोशिका का कोशिका का निर्देशक होता है कोशिका का निर्देशक होता है ठीक है ये चीज बताई थी किसने बटा जी आपके हैमर लिंग ने किस पर कारे करके ऐसी टाबू ले रही है बताएं ये सिंपल सी चीज समझ में आ गई है चले ये मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताया था एक बार रिवाइज करा दिया है अब नेक्स चीज जो है जो हमें केंद्रक में पढ़नी है ध्यान से सुनना संग्रचना देखने से पहले एक और बिंदू तीसरा बिंदू एक तरीके से हम बोलेंगे क्योंकि पहले दो ये बिंदू थे तीसरा बिंदू ध्यान से सुनना ये जो केंद्रक जो होता है क्या हर कोशिका में होता है सोचो क्या प्रतियक कोशिका में केंद्रक मिलता है क्या दिमाग लगाएं क्या हर कोशिका में केंद्रक मिलता है नहीं कुछ कोशिका हैं ऐसी होती जो अकेंद्रकिय होती है अकेंद्रकिय मतलब जिन में केंद्रक नहीं होगा अकेंद्रकिय कोशिका किंद्र की कोशिका का मतलब जिनमें किंद्रक नहीं होएगा अब कौन सी वो कोशिका है जिनमें किंद्रक नहीं होता आप अच्छे तरीके से जानते हैं भूल मत जाएगा हमारी RBC जो होती है लाल रक्त कणिका जो होती है RBC उसमें किंद्रक नहीं होता भूला मत ठीक है एक वर्ड याद रखना चालिनी नलीका भूल मत जाएगा चालिनी नलीका आरबीसी नाम तो सुना हो ना हमारे रक्त के अंदर एक कोशिका होती है जिसका नाम होता है आरबीसी उसमें के द्रक्त नहीं होता है चालिनी नलीका जानते हैं क्या होता है अच्छ चार प्रकार की कोशिका से बना होता है जिसमें से एक होती है चार प्रकार की कोशिका से बना होता है जिसमें से एक होती है चार प्रकार की कोशिका हैं आप बोलेंगे बाकी तीन कौन होती है हाला कि उसके अभी जर्रत नहीं है लेकिन अगर आप चाहते हैं तो नाम सुन सहायक कोशिका, फ्लोयम रदुतक और फ्लोयम लेशे, यह चार प्रकार की होती है कोशिकाएं, जिन में से एक होती है, चालिनी नली का याद रखना, इन में भी केंदरक नहीं होता, यानि यह मैंने आपको दो धारन बताएं हैं, ऐसी कोशिकाओं के बिटा जी, जिन में केंदरक नहीं होता, बताएं, यह सिंपल सी चीज समझ में आई है, तो प्रशन तो यही था ना मेरे भाई, आपने प्रशन यही पूछा, क्या सर हर कोशिका में केंदरक मिलता हैं, मैंने बोला, नहीं, अब वाद शरूब, आपने याद रखना है कुछ ऐसी कोशिका हैं, इनमें केंदरक नहीं मिलता है, मैंने आपको दो उतिक नहीं मिलता है, हमारे अंदर कौन, RBC, और उसी प्रकार पादुपों में फ्लोयम की एक कोशिका होती है, जिसका नाम होता है, चालिमिन नलीका, ठीक है, अब यह तीसरे बिंदू का पहला भाग, अनला मुधारन ही है, क्या एक से जाधा भी मिल जाते हैं, क्या, ध्यान से सुनना, मैक्सिमम यानि अधिक्तम कोशिकाओं में याद रखना, जाधा तर लिख देता हूं, जाधा तर कोशिका जो होती है, जाधा तर कोशिका जो होती है, उनमें कितने केंदरक मिलते हैं, एकल केंदरकी होते यानि कितने केंद्रक मिलते हैं एक केंद्रक मिलता है सिंपल सा था लेकिन अब पूछे के सर क्या कोई ऐसी कोशिका है जिसमें दो केंद्रक मिलते हो मैं बूलूँगा हाँ द्वी केंद्रकी भी होते है द्वी केंद्रकी देखिए हमने क्या पड़ा आ केंद्रकी एक कोशिक द्वी केंद्रकी का उधारन बताएं तो याद रखना बिटा जी पेरा मीशियम जो होता है उसमें दो केंद्रक पाए जाते हैं कितने केंद्रक पाए जाते हैं दो केंद्रक पाए जाते हैं याद रखिएगा जैसे हमने पेरा मीशियम देखा था जब मैंने आपको कशा भेक और पक्षमाब पढ़ाया था, तो क्या मैं उसका डाइग्राम लाया था ना याद है? एक होता है वरत यानि बड़ा और एक होता है छोटा यानि अगर ये मान लेते हैं हमारा पैरा मीश्यम है तो इस पैरा मीश्यम के अंदर बिटा जी एक छोटा के इंद्रक और एक बड़ा के इंद्रक है पता है इतनी सी बात समझ में आ गई है तो द्वी के इंद्रकी होता है कौन. मैरे भाई, बैरा एशिम, ठीक है, अब फाइनल सिब दाहत, अब दीखे, चार ही तो परिस्तिति होँएक या तो केंद्रक होगा नी, और अगर होगा तो एक होगा या दो होगा या दो से जाधा होएगा, अगर दो से इसमें बहुत तरे केंद रख़ाएंगे, आप पूछेंगे सर उधारण बताओ, बिटा ज़रा देखना ये क्या है, ये, ये क्या है, आप बुलेंगे सर ये तो मासपेशी है यहांपर, बिलकुल है, यहांपर क्या है, मासपेशी है, बिटा मेरी मासपेशیا Muss事情 किससे बनी हु सोचिए यह मासपेशी मेरी इच्छा के अनुसार हो रही है तो क्या ऐसी मासपेशी को मैं एच्छिक बोलूँगा के अनैच्छिक बोलूँगा आप बोलेंगे सर एच्छिक बोलेंगे यह ना बिटा यह मासपेशी मेरी हड्डियों से जुड़ी हुई है किस से जुड़ी ठीक है समझों में आ गया confusion तो नहीं था तो याद रखना बेटा जी हमारी जो कंकालिये मासपेशियां जो होती है उनकी जो कोशिका होती है और बच्चों पूरा वड़ देखो क्या लिखा हुआ है कंकालिये मासपेशी कोशिका यानि हमारे कंकाल से जुड़ी हुई जो मासपेशियां होती है उनकी जो कोशिका होती है ऐसी मसल्स की जो सेल होती है ऐसी कंकाल से जुड़ी हुई हमारी हड़ीयों से जुड़ी हुई मासपेशियों की जो कोशिका होती है उनमें बहुत सारे क्या मिलते हैं केब्रक मिलते हैं भूल मत जाएएगा बताएं क्या य देखेगा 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 अभी तक मैंने आपको क्या बताया रॉबर्ट ब्राउन ने खोजा 1831 में बता दिया कहां से खोजा ऐसी टाबुलेरिया पर कारे किया था किसने हैमर लिंग ने और क्या बताया कि केंद्रक जो होता है वो कोशिका कर निर्देशक होता है कुछ ऐसी जिसमें बहुत सारी होते हैं जैसे हमारी हमारी कंकालिये मास्पेशियों की जो कोशिका होती है ठीक है और ज्यादा तर कोशिका कैसी होती है आपकी एकल के अंदर की बताएं क्या यह सिंपल सी बात समझ मागी है चले आगे कन्फूजन तो नहीं था अब हम देखेंगे क्या संग्रचना यानि श्ट्रक्चर किसकी वहिया केंद्रक की आई यह देखते हैं जल्दी से केंद्रक जो होता है दिखाई दे रहा है आपको क्या आपको केंद्रक दिख रहा है आप बोलेंगे हाँ सर दिख रहा है हाँ यही केंद्रक है ऐसा ही होता है इसी प्रकार से होता है कौन केंद्रक अब जरा सोचे सिंपल सी चीज समझ में आ जानी चाहिए क्या आपको केंद्रक के कितने आवरन दिखाई दे रहे हैं सोचें माइटो कॉंडरिया जो था उसमें कितने आवरन थे दोहरा आवरन था लवक में दोहरा था और केंद्रक में भी कैसा होता है दोहरा आवरन होता है याद रखना ये बहिये आवरन और ये अंते आवरण ठीक है ठीक है समझ में आ गया अब इन दोन इन दोन भारी और अंते जो आवरण है वो कुछ-कुछ जगे पर एक दूसर से जुड़ जाते हैं जब ये आपस में जुड़ जाते हैं तो उसकी वज़े से एक चेद पैदा हो गया इस चेद को हम बोलते हैं केंद्रक छिद्र क्या नाम दिया है केंद्रक छिद्र ठीक है बताएं क्या ये पहली संग्रचना में ध्यान से सन्ना अगर मैं आपसे सीधा सीधा बोलूं कि बिटा हम देखने वाले केंद्रकी संग्रचना केंद्रकी संग्रचना अगर हम देखते हैं तो चार भाग मिलते हैं चार चीज़े हम पड़ते हैं किसमें केंद्रक दीμ Me क्या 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 गश्द सुना सबसे प्हेले चीज हम देखते हैं कि त्र Dort आव्रन जिसको केंद्रक जिली भी बोल देते हैं आप भूलेंगे केंद्रक जिले को Compressive केंद्रक आवरन केंद्रक जल्य Li एक ही चीज़ है दूसरा हम देख्टे हैं केंद्रक क्या देख्ते हैं केंद्रक ग्रों केंद्रक जो रिकविड उसे हम क्या बोलते हैं केंद्रक द्रव्य के अंदर एक संग्रचना मिल रही है एक से ज़्यादा भी हो सकती है यह इसका नाम है केंद्री का केंद्री का ठीक है सिंपल साथ और फाइनली दा मोश्ट इंपोर्टेंट चीज कि भाईया इस द्रवे के अंदर कुछ जाल सा मिल रहा है एक जाल मिल रहा है कुछ धागों का कुछ इस तरीके से धागे मिल रहे हैं और ये धागे ऐसे पहले हुए है इस तरीके से पहले हुए है ये धागे और ये जो धागे जो हैं ये क्या बना रहे हैं बच्छो एक जाल सब बना रहे हैं किसके अंदर किंद्रक ज्रवे के अंदर और इस जाल को हम बोलते हैं क्रो में तिन क्या नाम देते हैं बच्छो क्रोमेटन ठीक है तो यह चार चीजे हम पढ़ते हैं जी चार चीजे पढ़ेंगे खतम हमारा केंद्रक बस आईए फड़ा-फड़ देखते है सबसे पहली चीज हमने क्या देखा केंद्रक आवरण ही हमने देख लिया पता है आपको पता है आपको हमने देख लिया केंद्रक आवरण जरा सोच यह मुझे जल्दी से बताएं हमने केंद्रक आवरण में केंद्रक आवरण में जल्दी से मुझे बताएं क्या देखा घ्ला बिंदू आपने याद रखनना है कि इंद्रक आवरण के ना वी तो होता है न चीज मैंने को नहीं बता है अभि-बता ही बिल्कुल अभी बता और चीज में आपको बता दी सिंपल सी क्या कि ये दोनों जिलियां कुछ जगे पर एक दूसरे से फ्यूज हो जाती है देखो जरा ये दिखे ये वाला भाग और ये वाला भाग क्या यहां पर एक दूसरे से जुड़ गए ना और जब जुड़ गए और इधर से भी 21 से तो किसी चीज का आदान परदान होता है क्या यहां से कोई आदान प्रदान होएगा बेटा जरा दिमाग लगाए यह मैं आपको ना पहले बता चुका हूं क्या कि यह ना केंद्रिका यह केंद्रिका यह लिखी हमने कौन दिखाई है यह केंद्रिका जानते हैं यह केंद्रिका किसकी फैक्टरी है बताया था याद कर केंद्री का किसकी फैक्टरी है तो यह राइबोसूम की फैक्टरी होती है भूल मत जाना राइबोसूम की क्या है फैक्टरी यानि यह केंद्री का वो जगे है जहां पर उत्पन होएंगे राइबोसूम भूल मत जाना केंद्री का जो है वो किसको उत्पन कर रही है किसका नि बनाया अब आप मुझे बताएंगे यह बाहर वाला आवरण जो है कि इस बाहरवाले आवरण से कोई कोशिकांग जुड़ा हुआ था दिमाग लगाएं याद करें कोई कोशिकांग था जो जुड़ा हुआ था था क्या नाम था अंतग्रवेजाली का एंडोप्लासमिक रेट लेकिन कहां जाकर लग रहे हैं सर बाहर जाकर लग रहे हैं तो बाहर कैसे जाएंगे किसी छेड से जाएंगे और साब ये छेड का नाम क्या है तो केंद्रक छेडर का कार्रे क्या था जरा दिमाग लगाएं केंद्रक के अंदर जो द्रव्य है उसका नाम है केंद्रक द्रव् कोशी का द्रवे अब आप मुझे बताएं केंद्रक द्रवे और बाहर की कोशी का द्रवे के बीच में बीच में बदार्थों के आदान प्रदान कराने के लिए जिम्मेदार कौन है केंद्रक छिद्रक या कोशी का द्रवे से कोई चीज अंदर लानी है या केंद्रक द्रवे से कोई चीज बाहर ले जानी है कौन उतरदाई है के द्रक छिद्र तो याद रखना है इन में छिद्र मिलते हैं जो क्या करते हैं बेटा जी कोशी का द्रवे कोशी का द्रवे और केंद्रक द्रवे के बीच में पदार्थों के आदान परदान पदार्थों के आदान परदान के लिए उतरदाई होते हैं किसके बीच में कोशी का द्रवे और केंद्रक द्रवे के बीच में अगर पदार्थों को अदर लाए प्रोटीन को अंदर लाए ऐसी चीजों के बीच में आदान परदान कराने के ल इससे जदा कुछ नहीं मेरे बाई भस इतना ही याद रखना है कि समय केंद्रक आवरन में हैं ठीकर आए दूसरा बटाजी हमारा केंद्रक केंद्रक द्रफे आप केंद्रक जो होता है जिसको हम बोलते हैं न्यूकलियो प्लाज्म और सिंपल तरीके से याद रखना है यह क्या होता यह एक पार दर्शी पार दर्शी कम तो एक पार दर्शी यह पार दर्शी और में बिलू हम भणा गना मतला थोड़ा सा चिपचिपा टाइप का जो होता है घना द्रव्य होता है ठीक है जिसमें क्या मिलते है याद रखना इसमें क्या मिलता है ध्यान से समना दीन ने आर ने प्रोटीन एंजाइन खनीज आदी अब खनीज मतलब जैसे फॉस्फेट फॉस्फेट खनीज आदी पाए जाते हैं तो सिंपल तरीके से याद रखना वेटा जी क्या क्या मिल रहा है इसमें डीन ने मिलेगा इसमें आर ने भी मिलेगा इसमें प्रोटीन भी मिलेंगे इसमें एंजाइम भी मिलेंगे इसमें खनीज मिलेंगे खनीज मतलब समझ में आते हैं तत्व होते हैं जैसे एलिमेंट्स होते हैं तो फॉस्पेट के रूप में मिलता है जो इसमें मिल रहा है यहां पर मिल रहा है कहां मिल रहा है अंदर मिल रहा है फॉस्पेट भी मिल रहा है अंदर आरन ने भी मिल रहा है अंदर एंजाइम भी मिल रहा है और सारी चीजे मिल रहे हैं किसमें इस केंद्रक द्रव्य में त भाइया तैंद य सोन बागी ये लिखने की जरत है क्या इतना पता ही हे ना यह कौन केंदरीका, यह केंदरीका कहा मिल रही है, केंदरक द्रवे में, यह जो क्रोमेटिन, यह जो जाल मैंने आपको दिखाया है, इस जाल को आमने क्या नाम दिया है, क्रोमेटिन, यह भी किसमें मिल रहा है, केंदरक द्रवे में, यह क्रोमेटिन जो जाल है यह बना वके में समय दिने मिल रहा हैira हैं और ने मिल रहा है प्रोटीन मिल रहे हैं इंजीम मिल रहे हैं इस सारी चीजय गहां रही है वह भी यह भूलहा नहीं भी अब आते हैं सीधा हँरे तेसरे बिंदु किड्रीए कर फटा फट इसको भी खतम करते हैं क्या का कि जिसको हम न्यूपली ओलस हो कि औल गोलते हैं क्या नाम जेते हैं जिरृण केंदरिका से सिर्फ और सिर्फ दो प्रश्न बन सकते हैं आपने 10 रहों थे यह केंदरिका नहीं दो नहीं क्या का टीक है ये अखूर आ करता हूं यहां कि फिर से बता देता हूंنتे हैं आक कारण से तुलना करके मैं आपको बताता हूं मैंने बोला बेटा मेरी एक है दुकान किसकी कम्प्यूटर की दुकान याद आ गया कम्प्यूटर की दुकान ठीक है इस दुकान के अंदर रखा हुआ है CPU मॉनिटर कीबोर्ड और माउस बहुत सारे रखे हुआ है रखे हुआ है उसी प्रकार केंद्री का है माल लेते हैं ये कौन है केंद्री का जहां से सुनना ये कौन है बटा केंद्री का अब इस केंद्री का में क्या रखा हुआ है जहां से सुनना दो चीजे रखी हुई है एक आर आरन में और प्रोटीन रखे हुआ है भरे पड़े इस और प्रोटीन से बने होते हैं बताएं इतनी सी बात समझ में आगई ये किस से बने होते हैं और और प्रोटीन से बने होते हैं अब मैंने आप से बोला कि भईया मेरी कम्प्यूटर की दुकान है हमने इसकी तुलना करी किस से केंदरिका से कंप्यूटर की दुकान में समान रखा था केंदरिका में ये दो समान रखा हुआ है ठीक है अब मेरी कंप्यूटर की दुकान ने कोई ग्रहा काया उसने मेरे से कहा कि भईया मुझे एक कंप्यूटर बना कर दो क्या बना कर दो कंप्यूटर बना कर दो तो मैं क्या करूंगा कि अब यहां पर सन्देश आया यहां पर ग्रहक आया और बुला मुझे यह चाहिए के बहीगा हमें राइबोसोम चाहिए तो केंद्रिका के अंदर ये और ये प्रोटीन बिखरे पड़े थे बिखरे पड़े थे अब मैसेज आया केंद्रिका के पास कि भाया राइबोसोम चाहिए तो केंद्रिका ने क्या किया इस और ये और इस प्रोटीन को जोड कर जैसे इन पदार्थों क CPU monitor keyboard और mouse को जोड़ कर क्या बनाया था computer बनाया था अब जरा सोचे क्या computer अकेला monitor से बना होता है क्या अकेला CPU से बना होता है अकेले mouse एक computer होता है क्या नहीं ना उसी प्रकार अकेला RRN राइबोसोम होगा क्या या अकेला protein राइबोसोम होगा क्या क्या confusion होता है वो सोचते Sir Ribosome capitalize और प्रोटीन से बना हुआ है और केंद्री का भी URL और प्रोटीन से बना होते है इस ई técnica वो तो और रेटीन होने हिए तो दोनों में सब्सक्राइब कम्प्यूटर उसी प्रकार यहां पर आरारेन और प्रोटीन रखा हुआ है जुड़ा हुआ नहीं था जब होएगी रिक्वार्मेंट राइबोसों की तो इन दोनों को जोड़ कर क्या बनाया जाएगा राइबोसों बनाया जाएगा तो बिटा जल्दी से सोच समझ कर मुझे बता हैं पहला विदू समुझ में हागया केंध канал किसे बना हुआ है इन दोनों से मिलकर बना हुआ है यह यह दोनों रखे हुए किसमें हमारी केंद्रीका में है तीक है दूसरा विद Water याद रखना है मर दूसरा यहाठा दू यहाँ से समय होगया नहीं यह complain AND Ricardo스 दूक्या अब दूसरी चीज ध्यान से सुनिएगा बेटा जी यहाँ पर फड़ा फ़ाट क्या ये केंदरीका को मैं राइबोसॉम की फैक्टरी बोल सकता हूं या नहीं बोल सकता हूं जल्दी से सोची अभी-भी मैंने आपको बताया था क्या बोलूंगा इसको राइबोसॉम की फैक् कि बूला जाता है किसको केंद्रिका क्या बना रही है मिरे भाई राइबुसुम बना रही है तो क्या बोलेंगे राइबुसुम की फैक्स्टी खतम बताएं इतनी सी बात समझ में आ गई चलें आगे अब नेक्स आखरी बिंदू ये दो बिंदू है बिटा जी ये पहला पहलें और अभल जी से सोच समझ कर मुझे बताएं ऐसी संग्रचना याद है जिन पर आवरण नहीं था याद करिये आप बोलेंगे शार राइबुसुम मैं भूलोंगा हाँ जी यह ताराक केंद्र मैं रहा है या तारक का है हाँ जी ना दो ना एक हीची चीज़ थी ते त आवरण हीन होती है भूल मत जाएगा कैसी होती है बटा आवरण हीन होती है कौन आपकी केंद्रीका ठीक है यह समाने से तीन बिंदू थे किसके केंद्रीका के सिंपल से तीन बिंदू थे किसके केंद्रीका के बताएं क्या यह केंद्रीका के तीन बिंदू समझ में आगे अब आप मुझे बता है किंद्रक की संग्रचना में हमने केंद्रक आवरन देख लिया केंद्रक द्रव्य देख लिया किंद्रीक डेख लिया अब सिब्सेंपॉर्टन चीज़ है क्रोमे इस कि बात करने वाले बच्चों यहां पर हमará 54 के को अब ध्यान से आďा क्रोमेटिन सब से पहले चीज ध्यान से सुनना यह क्रोमे क्रूमेतन की खोज किस ने करी है तह सब्से पहला बिंदु आपने याद रखने है is क्रूमेतन की खोज क दो elevated किस ने यूप विज्ञानिכ जिसका श्राइम में अभूल्ज जाना gathering ओ्यूमिंग ने खोजगरी है किसकी क्रोमेटन की है क्या है क्रोमेटन इसको थोड़ा सब तसलीख समझना विटा नहीं तो यह उपर से चला जाएगा ठीक है समझते हैं क्रोमेटन क्या है अभी इतना सा याद रखनें यह जो क्रोमेटन है यह जाल है अब किसका जाल है आईए एक बर दिखाता हूँ कैसा है ये जाल देखे जरह यहां पर ये है विटा जी यहां पर ये जाल दिख रहा है आपको ये केंदरक है उस केंदरक केंदर ये जाल है दिख रहा है ना nuclear membrane यानि केंदरक कावर है जिसके अंदर ये जाल सा ने दिख रहा ह कुछ धागूं का, अभी अभी मैंने यही तो बताया था, क्रोमेटें क्या होता है, जाल होता है, क्या होता है, किसyas अभी बताऊंगा लेकिन एक फील missed zh? सब समझ में अब दिए जाल है इतना भी याद रहना यह जब सिकुरता है अभी यह मत पुछना सर इक्सका एक इसट्रा बटा रहे हो ुका पहली हिसी कि यह प्रोमेटिन यह जाल जो होता है यह जाल संगनित होता एँ ये का मतलब कर जानते हैं क्या उता है शिकुडना को मतलब ही के संगनित का मतलब होता है इस नह solidarity बोलते चोटा हो जाना यह जाल जो होता है यह संधने तो होता है और संधने तो होकर बनाता है याद रखना निर्मान करता है जिनको पता है वेल्डन जिनको नहीं पता है याद रखना यह निर्मान करता है किसका गुण सूत्र का जिसको हम बोलते हैं क्रोमोजों क्या नाम देते हैं क्रोमिजूम देखना चाहेंगे कैसे देखिए यह आपको जाल दिखाया कौन था बिटा जी क्रोमेटें था मैंने क्या बोला यह जाल क्या है धागों से बना उखे हैं रेशें अंदर फाइबर है ठीक है यह जल्डी जल्डी हो रहा है इसलिए ठोड़ा सा जल्डी जल्डी इक जाल दिखेगा जो शिकुड कर बना रहा है छो मेटेनस कुड कर क्रोमोजूम सकतर दिखाऊ और देखेगा यह क्या दिख रहा है है। मैं बहुत सारे diagram है मेरे पास प्षड़ते हैं थोड़ी सी interest लेकर मैंद़ करकर पढ़े तो यह chromatin है आप बोलेंगे सर सर क्रोमτιन तो क्रोमन है ग्या होती है जरा सोथे एक एक प्लेट में मैं ने चोमन रग दी रागे ना दागे होते ना अगर वो चौमिन फैल जाए तो हम बोलेंगे ना एक जाल होता है क्रोमिटिन क्या एक धागों का जाल है जो एक ठाली में फैल गया है पस उसी तरीके से केंद्रक के अंदर जाल मिल रहा है जाल नहीं मिल रहा है अब ये जाल किस से बनाभी है मैं बोल रहा हो ना बताउंगा बताउंगा लेकिन अभी सी इतना से ये जो खुरूमिटिन है ना ऐसी इस शंगनित हों कर बनाता है ऐसी संगैंचना यह बिटा जी आपका क्या गोण सूद्र क्रोमो जो आएं पढ़े किसकी बात करने वाले हैं क्रोमेटन की बात करते आई जहां से सुनिएका जो चीज मैं बताने वाला हूं उसको समझना देखेगा क्या आप अपनी कोशिका को देख सकते हैं आज जो मैं चीजे बताने वाला वोढ़ा होता है अएक त्वच्छा की कोशी का के केंदर की लंबा इसे होता है यह लगवग होती है 2.2 मीटर या इसको हम सीधा 2 मीटर भी बोल देते हैं या तो 2 मीटर या 2.2 मीटर NCRT के हिसाब से चलेंगे तो 2 मीटर र्याद रख लेना एक्जेक्ट कितनी होती है 2.2 मीटर होती है जानते हैं एक मीटर कितना ही है यह मेरी उंगली है यहां से लेकर यहां तक वन मीटर एक मीटर एक और मीटर यानि यह जो पूरा बोर्ड है यह लगवग दो मीटर का है थोड़ा सा चुटा होगा दो मीटर से लेकिन कहने वाली बात है इतना लंबा धागा इतना लंबा धागा और डियने जो होता है वो द्वी रज्जू की होता है दो धागों से बना होता है यह दखना डियने ऐसा होता है द्वी रज्जू रज्जू का मतलब होता है क्या बिटा एक लड़ी जो होती है एक रेशा एक धागा यह एक धागा एक धागा एक धागे क इतना लंबा, 2.2 मीटर लंबा डियने, कहां पर है, कहां पर है, मेरी इतना लंबा सूप, इतना लंबा डियने मेरी कोशिका के केंदरक में है, कोशिका को मैं देख नहीं पा रहा, केंदरक वैसे ही नहीं दिखेगा, उसके अंदर इतना लंबा डियने कैसे डाल दिया, कैसे अगर मैं अपनी हरएक कोशी का से इतने लंबे डिने को निकालेगी। सुनना मैं मतलब एक scientifically proven है कि अगर हम मनुष्य है एक व्यस्क मनुष्य की प्रतियक कोशिका से इतना लंबा DNA कितना दो मीटर लंबा DNA निकालते जाए हर कोशिका से निकालते जाए और उस सारे DNA को अगर जोड़ दीया जाएना जानते हूं कितने लंब होएगा सुचें कितना लंब होएगा कितना my लेермाग लगा यूपी से राजिस्थान कितना इस प्रFFIE के न एक चक्कर काट लूंगा इतना लंबड यह आप पुलें है पूरा चक्कर काट लूँगा फिर भी नहीं रुकूंगा एक और चक्कर काट लूँगा आप लोगे दो चक्कर तीन चक्कर काट सकता हूं इस प्रत्वी के सोचों इमाजन करो इतना लंबा डियन मेरे अंदर आपके अंदर भरा बड़ा है सोच सकते हैं, इमाजन कर सकते हैं, सोच भी नहीं सकते होएंगे, आप लें सर इतना सारा डियन ने कैसे भर दिया, कैसे भर दिया, कैसे भर गया भी बताऊंगा, लेकिन आप मुझे बताए इतनी सी बात समझ में आगी है, फाइनल आप प्रश्म कुचेंगे, सर इतना लंबा डीने कोशिका के अंदर इतना लंबा डीने कैसे डाला मैं एक सिंपल से उधारन से बताता हूं आपको बढ़े जल्दी से आसानी से समझ में आएगा बचो आपने ये उड़ाई है कभी कि अधि अधिग कि अधिगी अधिग नृट पतंग है अंधि कि अल्व मुझे एक किलोमेटर लंभी पतंग रुडानीं कि यह थजि подход लुड़ाना तो मेरे पास ढागा जो होता है जुड़ा doses ना इतना लंबा मेरे तब क्या थी धागा चाहिए एक किलो मेटर लंब़ इतना लंबा जो धागा एक किलो मेटर लंबा जो धागा है क्या उसको मैं इतने से चर्खे की उपर लपेट कर लाया है नहीं सोच एक किलो मीटर लंबे धागे को चर्खे के उपर लपेटता आया लपेटता आया लपेटता आया लपेट कर लेकर आगया है यह आया ना बस वही चीज बेटा जी हमारे केंदरक में होने वाली है क्या इतना लंबा डियने कैसे डालेंगे केंदरक में तो बहुत सिंपल तरीका था क्या कि इतने लंबे डियने को लपेटते जाओ लपेटते जाओ लपेटो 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 ठीक है और इस हिस्टोन प्रोटीन के उपर हम लपेट जाते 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 लपे ग्याट दिया क्या यही डिन ने आ रहा था फिर लिपट गया घर वापिस जाएगा फिर लिपट जाएगा अंत इतनी जी बात समझ में बाइं किसके उपर इस्टों के ऊपर अब आप मुझे बताए यह संगरचना दिक रही है आपको यह इतनी सी संगंगर्चना केवल इतनी संग्रचना इसमें क्या-क्या दिख रहा है आपको आप बोलेंगे सर हिस्टोन दिख रहा है हमने बहुत अच्छी बात है? और क्या दिख रहा है सर D.N. ने दिख रहा है? अब ये जो संग्रचना होटी है इसको बूला जाता है nukleosome ध्यान से सुनना क्या नाम देते हैं बचो नुकलियोसोम नाम दिया जाता है अब आप मुझे बताए ये नुकलियोसोम ऐसे ये नुकलियोसोम ऐसे बहुत सारे नुकलियोसोम होंगे या नहीं होंगे के नहीं होंगे पीछे थोड़ा सा चलते हैं देखिएगा ध्यान से द्ष्वाल। जो है यह है डिन ने यह जो पीले रंग का जी धागा जो था न यह पीले रंग पार आ जए हें ने इस को हिस्टोर प्रोटीन चोपर लपेटा ख्या बना लिए नी क्या रएजिए संन हर यह चा ऐध़ान से दिख'D आपका chromatin जिनको अब भी भी नहीं आया है वापिस से देखना ये बिटा हमारी एक कोशी का इस कोशी का में थोड़ा सा बड़ा सा केंद्रक मैं दिखा देता हूं ताकि अच्छे से समझ में देखेगा मैंने बोला ये है कौन बिटा ध्यान से सुनना ये है ये है हिस्टोन प प्रोटीन है और इन हिस्टोन प्रोटीन के ओपर ध्यान से देखना ये ने लपेट दिया फिर लपेट दिया फिर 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 और अब आप मुझे बताएं ये धागा दिख रहे है चलो एक और धागा देखिए एक दू ऐसे ही एक और दिख रहे है एक और ऐसे ही एक और अब आप मुझे बताएं किया आपको ये दिखाई दे रहे हैं ये रेशे ये धागे दिखाई दे रहे हैं अब आप मुझे बताएं ध्यान से सुनना बिटा मैं क्या बताने वाला हूं ध्यान से सुनिएगा आपको ये पूरी एक धागा दिख रहे हैं अब ये धागा किससे बना हुआ था हमने बोला सर ये है डिय इस पूरे संद रचना को भूता है को में हैं घ्यान से सुना क्या नाम देते którzy हैं यह भी क्या है क्रोमेटेड है ये भी क्या है क्रोमेटेड है ये भी क्या है क्रोमेटेड है ये सारे क्या है क्रोमेटेड है क्या है बच्चो क्रोमेटेड है तब आप मुझे बताएं क्रोमेटेड किस से बने हो जल्दी से सूचो क्रोमेटेड किस से बने हो क्रोमेटिड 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 क्र सारे नुग्लियू सोम से मिलकर एक लड़ी सी बनी की एक रेशा सा बना है जिसको हमने बोला है क्रोमेटेड ऐसे एक और क्रोमेटेड ऐसे ऐसे बहुत सारे क्रोमेटेड के अंदर हैं और मिलकर क्या बना रहे हैं जाल बना रहे हैं और ये जाल जो है ना इसी जाल को हम बोलत हैं फाइनल सी बात मुझे बताएं क्रोमेटें क्रोमेटें मेरे भाई जल्द इसे सुनना ये जो क्रोमेटें है ये जाल है किसका है क्रोमेटें का वापिस उल्टा करकर बता रहा हूं क्रोमेटें क्रोमेटें क्या है ध्यान से देखना क्रोमेटें क्या है जाल है ये जाल किस एक pry join connect हिंदी में बूला हमने एक रेशा है जो किससे बणा हुआ था सर नुकलियुसूम से बना हुआ है बहुत सार है सरनुYou can सरनु नुकलियुसूम किससे बन हुए वीच मै हिस्टोन उसकी तरफ लेपता हुए टी तो डीने टीन सटों से बना नुकलियों सोय यह और नुकलियोसो Eenुप ने कहीं सारे नुकलियोसो हम ने मिलकर एक लड़ी सी बना दिय yıl को में भूमेटिड ऐस ऐक और एक और एक और एस बहुत सारे प्रूमेटिड Влад क calendar कि ह 민दर है ओर वही जाल का न लगा ठीन एतनी सी बात, और हमने बोला ध्यान से सुनना, यह जो chromatin मेने आपको दिखाया है, यह chromatin जो होता है, यह जाल होता है, आपने पूछा किसका मैने आपको बता दिया है, किसका chromatin का? Chromatin किससे बना हूँ, नुकलिसों से, नुकलिसों किससे बना हूँ है, DNA लिप्टा हुआ कि इसके उपर हिस्टोन पूटीक के उपर हमझे में आगया इतना लंबा DNA कैसे डाला लपेटा इसके उपर हिस्टोन तीक है अब आपने बोला यह जाल संगनित होकर निर्मान करता है गुण सूत्र का यानि यह जो क्रोमेटन यह जो जाल जो दिख रहा है आपको यह इस तरीके से संगनित होगा और क्या बना देगा गुण सूत्र बना देगा ठीक है यह क्रोमेटन संगनित होगा और क्या बना देगा चोटे होते जाएंगे और क्या बना देंगे गुण सूत्र बनाईगा आईएगा देखते हैं यहां पर दिख रहे हैं आपको दिख रहे हैं आपको अब देखना मैं क्या बताने वाला हूँ ध्यान से सुना ये विटा एक क्रोमेटेड था ये भी क्या एक क्रोमेटेड ध्यान से देखना क्या होने वाला है जल्ली से देखना बास लास्ट चीज़े यहां पर ये क्रोमेटेड था ये क्रोमेटेड दो क् एक और chromatid में दो chromatid दिखा रहो हूं ऐसे 92 chromatid होते हैं हमारे अंदर कितने chromatid होते हैं 92 होते हैं ठीक है समझ में आ गया अब कितने बोले में 92 कुछ रीजन है उसका ध्यान से देखना यह chromatid अब अंदर क्या है वो मैं आपको बता चुका हूं कि बार बार बनाने से बहतर है एक बार में समझ लें तो ज्यादा बहतर है क्या है बिटा जी अंदर nucleosome है या histone protein है जिसके उपर कौन लिप्टा हुआ हुआ है या DNA कि इतना तो समझ में आ गया ना मेरे भाई अब एक एक्स्ट्रा चीज आपने याद रखनी है यह जो क्रोमेटेड है यह क्रोमेटेड इस क्रोमेटेड के बिलकुल बीच में एक प्रोटीन की इसकी प्रोटीन की यही कलर ले ले लेते हैं इसकी प्रोटीन की तो एक बिस्क मिलती है डिस्क की प्रोटीन अम बोलते है रखना काइनेटो कॉर लुकली चैनाम में नाम दिते हैं कानेट्प मेर्म, लेधी काईनेटो की तुम इन अब के शयों के अब पकशी अब थी शयों गोड़ाति है करूमिटेड एसे कितने बोले मैंने कितने मिलन Thousand Music के अंधर 9020 पिर नेन ता पता ने कर देखिए कर क्या हो यहां तो Centra है आप बोलेंगे सर ये क्रोमेटेड और ये क्रोमेटेड एक दूसरे से जूड़ गए हैं सर आपने बोला हाँ जी क्या हो गए हैं जूड़ गए जूड़ गए हैं जड़ा दिमाग लगए ये क्रोमेटेड और ये क्रोमेटेड आपस में जूड़ गए और जब ये जुड़े तो कहां पर जुड़े जहां पर ये दो क्या मिल रहे थी काहिनेटो कोर मिल रहे थी ये संग्रचना कहला रही है मेरे भाई इतनी सी बात बताएं समझ में आई या निए तो क्रोमेटेड चूटे हो गए और चूटे होकर आपस में जूड़ गए क्या बना दिया गुनसूतर बनाया अब मेरे भाई जल्दी से सोच समझ कर मुझे बताएं एक गुनसूतर बनाने के लिए कितने क्रोमेटेड चाहिए हैना आप मुझे बताएं मिरी एक कोशिका इतने होते हैंommen 50 आलेस 46 माँण लगआ उच्यालिस بنने किलिए कितने क्रोुमिटेट क्या लिखा था ईक यही तो बताना था 92 क्रोमेटेड होते हैं किसमें हमारी एक सामाने कुशिका में क्योंकि यही 92 क्रोमेटेड मिलकर 46 गुण सूत्र बनाते हैं बताएं आई कहानी समझ में क्लियर है अब इटा मैं यहां पर यह जो गुण सूत्र है इसकी संगरचना आपको दिखाने वाला यह गु बहुत अच्छे तरीके से आप समझ गए हैं प्रोटीन की तो डिस्क मिल रही थी और क्या मिल रहा था याद करिए हिस्टोन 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 हिस्टो किसे जानते हैं कौन मेरे भाई ये टी एप है ठीक है डाइगराम बनाओ तो ढंग से बनाओ ताकि समझ में भी आ जाए अब आपने जो चीज याद रखनी है जहां पर ध्यान से सुनना जहां पर ये दो कौन है बिटाजी आपके काइनेटो कोर है ये जो जगे है ध्यान से सुनना ये जगे जो है न ये शेत्र जो है इसको बोला जाता है गुण सूत्र बिंदू क्या नाम देते हैं गुण सूत्र बिंदू नाम देते हैं क्या नाम दिया बटा जी गुण सूत्र बिंदू नाम दिया याद रखना बस इतनी सी बात इंगलिश में बोलते हैं सेंट्रो मियर इतनी सी बात याद रख सकते हैं अब इस गुण सूत्र बिंदू से देखो ये व एरिया है जहां पर दो काईनेटो कोर मिलते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं गुर्ण सूत्र बिंदू बोलते हैं, तो बिंदू से इस जगे से इस भुजा की और इस भुजा की, अगर लंबाई में देखो, तो बराबर है, कि कम है, एक कम है, एक की ज़ादा, उस आधार पर जर्रत हमें बाद में पड़ेगी कब पड़ेगी जब हम जेनेटिक्स पड़ेंगे ना जेनेटिक्स पड़ेंगे यानि आनुवन्श की जब हम पड़ेंगे तब उसकी जर्रत पड़ेगी किसकी बिटा जी गुण सूत्रों के प्रकारों की किस आधार पर गुण सित्र यह एक गुण सूत्र है और यह दूसरा है यह तीसरा है ठीक है और यह दूसरा है अब आप जरा सोचिए इस गुण सूत्र की तुलना अगर मैं इस से करूँ तो अंतर दिखाई दे यह इतनी भुजा और इतनी भुजा बराबर है या नहीं है के नहीं आप ओलें यहां से पराबर है इस कंडिशन में यह वाली बुजा थोड़ी सी छोटी हो गए और छोटी हो गई और लंगी हो गई और बिल्कुल है नहीं ना के बराबर है और यह पुरी दिलम नहीं से, जरा सोचिए, क्या गुणशूत्र बिंदू के अधार पर ही तो देखा हमने, गुणशूत्र बिंदू क्या था, वो जगे जहां पर, वो जगे जहां पर काइनेटो कौर मिल रहे हैं मिरे भाई, क्या होता है गुणशूत्र बिंदू, तो उसके अधा पर यहाँ पर हमारे चार प्रकार के क्या होते हैं गुनसूतर होते हैं अभी के लिए नाम वाम कुछ नहीं बता रहा हूं जर्त नहीं है आप बोलेंगे जर्त पढ़ेगी जहां पर प्रश्ण पोचे जाएंगे वहां पर जरूर मैं आपको पता हुआ है ये खतम हुआ है बिटा जी हमारा क्या केट रखा भूलना मत क्या खतम हुआ है बिटा जी हमारा केट रखा अब हम बात करेंगे बच्चों यहाँ पर किस चीज की एक आखरी चीज रह गई है कौन सुक्ष्म का है जिसको हम माइक्रो बॉडी जो बूलते है अब इससे प्रश्म नीट में जो उख सकता है वो मैं आपको बता रहा हूँ डीटेल में जाने की जरत नहीं है क्योंकि ये नीट में प्रश्म केवल न्सी आर्टी से आता है तो हमें सिर्फ न्सी आर्टी को फॉलू करना है बस जहां जरत होईगी मैं अपने आप आप आपको बता दूँगा जहां जरत नहीं है वहाँ पर एक्स्ट्रा पढ़ने का कोई फाइदा नहीं है हाँ जी सूक्ष्म काय नाम से पता लग रहा है सूक्ष्म का मतलब छोटे और काय का मतलब एक खाली संग रचना अब क्या होती है ध्यान से सुनना ये याद रखना ये एकल जिली युक्त शंग्रचना होती है कैसी संग्रचना होती है एकल जिली युक्त शंग्रचना होती है जिन में ध्यान से सुनना जिन में कि एंजाइम मिलते हैं कि इतनी सी बात समझ बना जाएगी क्या कुछ ऐसी दे कोशिका है मालो यह कोशिका है इस कोशिका के अंदर यह एक तैली नूमस अम रचना है जिसके अदर एंजाइम मिल रहा है आप लोगे तो लाइसोसोम भी तो ऐसा ही पड़ा था हमने लाइसोसोम भी तो एकल आवरन था जिसके अंदर भरे पड़े थेंजाए मैं बोलुगा हा मेरे भाई बिल्कुल लाइसोसोम हमारी एंजी आटी में नहीं दे रखा है लेकिन याद रखना लाइसोसोम एक प्रकार काई ही तो है सुचु के लिखा हो एकल जिली युक्ति संग्राचुन जिनके अंदर भरे रहते हैं क्या एंजाइम आजी बिल्कुल लाइसोसोम में प्रकार का सुख्षुन काई है याद रख सकते हैं तो रख लीजेगा ठीक है तो भाईया इन में क्या भरे रहते मिटा ज दोनों में मिलते हैं थे इन के बस कि मैं स्टोरिटी के साथ कह रहा हूं इससे ज्यादा प्रशन नहीं पूछा जाएगा वस इतना सा ठीक है एक और चीज़ और बताये तो याद आगया मेरआ को एक तो यह क्या होती है तो चुक्ष्म काई है एकल जिली युक्ति जिन में भरे पड़े हैं क्या एंजाइम ये किस में मिलते हैं दो नुपादप और जनतुकोशिका में मिलते हैं बिटाजी ये मुख्य रूप से आप याद रखेंगे तीन प्रकार के होते हैं नाम अगर याद रख सकतो तो स्फीरो सूम पर अप्सी सूम और गलाई अप्सी सूम ठीक है मुख्य रूप से आपने याद रखना ये जो होता है ये पादप कोशिका में होता है जन्तु कोशिका में ये नहीं होता है याद रखना ये जन्तु कोशिका में याद रखना ये नहीं होता है और आप पूछेंगे पादप कोशिका में अगर ये होता है तो क्या कारे करता है तो याद रखना ये लाइस सूम के जैसा कारे करता है वो बच्चे जिन्होंने रेगुलर्ली मेरी क्लासिस को लिया है जब हमने लाइसोसोम पड़ा था तो मैंने आपको बताया था लाइसोसोम पादब कोशिका में नहीं होते हैं अगर याद है अपने सीरियसली लेक्चर को सुना है हर लेक्चर को अगर याद नहीं है तो आपने लेक्टरस जहां से नहीं सुने हैं मैंने बताया था लाइसोसोम जो होते हैं पादप कोशिका में नहीं होते हैं तो आपने से किसी ने कुछ प्रशन किया होगा क्या तो फिर सर लाइसोसोम का कारे पादप कोशिका में कौन करता है तो याद रखना कौन करते हैं स्फीरोसोम करते है अब यहां से जो प्रशनिनीट में आएगा न मैं आपको बताऊँगा जब हम एक अध्याय पढ़ेंगे प्रकाश संशलेशन एक अध्याय है जारवी कर्षा का प्रकाश संशलेशन वो जब हम पढ़ते हैं प्रकाश संशलेशन फोटो सिंथेस तो वहां पर ये शब्द आता है क्या पर ऑक्सिसोम ठीक है भूलना मत पर ऑक्सिसोम एक कोशिका अंगख है जो पादप कोशिका में भी जन्तु में हमारे अरवार का उता है यह तक रखना है जन्तु कोशिका में तया जय होते हैं लीवर विश्यां पदार्त भी जोता है उनका निष्क्रियन करता है टेएं में कोई पूछने वाला ये मश्टार कोई नी पूचने वाला आपका पादप कोशिका में भी है और जन्तु में भी है दोनों में दोनों में मिल रहा है ठीक है कारे कोई जरती नहीं है आपको गला योक्सिसोन का तो ये तीन प्रकार के होते हैं बेटा जी हमारे सुख्षुन का है बस इतना सही था ये था बेटा जी आज का लेक्चर आता हुआ फस्ट नुक्लियोसोम बना होता है जल्दी से मुझे बता है नुक्लियोसोम बना होता है किस से डीन ने से हेस्टोन प्रोटीन से दोनों ए और बी से या कोई नहीं फड़ा फड़ा जल्दी सा अंसा दीजेगा नुक्लियोसोम किस से बना होता है दूसरा प्रशन बच्चो वो प्रोक्त में से कौन जीवों में अनुवानशिक पदार्थ है अनुवानशिक पदार्थ कौन है डिन ने आर ने दोनों ए और भी या कोई नहीं जीव पूछा है ध्यान से सुनना जीव पूछा है जीव चालिए समय नाफ ता यह डिसकस करते बता पहला प्रशन था निूक्लियोसोम किस से बना हुआ था याद करिये अनुपा गरागे अगर आएगा तो छोड़ेंगे क्या छोड़ेंगे दूसरा इन में से कौन, अनुवानशिक पतार्थ है जीवों में और वाइरस एक जीव नहीं है ध्यान से सुना DNA अनुवान शेक पतारते हैं? हाँ है जो एक पीडी से उससे पीडी में जाता है RNA है? हाँ है लेकिन जीवों में नहीं सिर्फ और सिर्फ only and only वाइरस विशाण और वाइरस कोशिका नहीं होते वाइरस जीव नहीं होता है वो शरीर के बाहर निर्जीव होता है शरीर के अंदर जब जाता है तो काम परना स्टार्ट करता है तो भूल मत जाना RNA किसी भी जीव के अंदर सजीव के अंदर लिविंग के अंदर RNA अनुवाशिक पतार्थ नहीं है अगर में यहां पर यह जीव हटा देता ना कि उपरोख समें से कौन अनुवाशिक बताते है तब मैंध्यों तया क्युई कि यहां पर जीव नहीं लिखा होता मैं यहां पर साफ साफ लिग दिया जीवों में, सजीवों में कौन होता है यादबना, TMA, भूल मत चाहिएगा, इसी के साथ हमने समाप्त किया है हमारा यह अध्यायद, आज का लेक्चर मेरे ख्याल से पूरा अटेंड करीगा, बहुत इंट्रस्टिंग था, ठीक है, और अब, आपको नीचे होमवक्स सेक्शन में मिलेगा, निक्स अध्यायद हम स्टार्ट करेंगे कौन सा कोशी का चक्रा और कोशी का विभाज़, ठीक है, तो मिलेगे बटा जी, निक्स लेक्चर में, ओके बिन, टाटा, बाए-बाए, ठीक